दूनियां गांधी खड़गे साब सब कुछ मंच पर आगें बड़ा इंट्रेस्टिंग होगा कि ये यहां पर क्या कहते हैं ये क्या बोलते हैं क्योंकि दिन बर से जो कॉंग्रिस के नेता हैं या गडबंधन के नेता हैं वो इस तरह की बाते करते रहे थे कि शाम को नंबर स प्रेस कॉंफरेंस में लेके चलते हैं अच्छे सतीज जी जब तक ये बोलना शुरू करें आप जैसा अभी सजन साब भी कह रहे थे कि क्या हम एक बार फिर से कोईलेशन एरा के अंदर जा रहे हैं मतलब ये बिलकुल वैसा एरा तो शायद ना हो जैसा हमने पहले देखा ह है डिफिनेटली यहां सरकार बीजेपी की बनेगी बनती है तो एंडिये वाली और उसमें बोधी साब प्राइबिनिस्टर चलिए चलते हैं शाद बात्चीश शुरू हो गई है रिस्पेक्टेड मेडम सुन्या गांदी जी राहूल गांदी जी प्रियंका गांदी जी और इस मंच पे बैटे हुए हमारे पार्टी के सभी नितागन आज जो देश में चुनाओ के रिजल्ट आये हैं यह मैं तो पहले कहूंगा यह जो रिजल्ट है जनता की रिजल्ट है और यह जनता की जीत है और लोकतंतर की जीत है हम पहले से यही कह रहे थे हैं कि यह लड़ाई हमारी मोधी वर्सेस जनता है लोक हैं तो आट्रावी लोकसभा के चुनाओं में हम विनम्रता से जन्मत को स्विकार करते हैं इस बार जनता ने किसी एक दल को पूर्ण बहुमत नहीं दिया खास कर सत्तादारी दल बाजपा ने एक व्यक्ति एक चेहरे के नाम पर वोट मांगा अब ये स्पस्ट हो गया है कि ये मैंडेट मोधी जी के खिलाब गया है ये उनकी राजनाइतिक और नाइतिक हार है जो व्यक्ति बार बार अपने नाम से ही हर जगे ओट मांगते थे उनकी ये बहुत बड़ी हार है और नैतिक द्रश्टी से ये तो उनको बहुत बड़ा नुक्सान हुआ है आप जानते हैं कि कॉंग्रेस पार्टी और हमारे इंडिया गटबंदन से बहुत प्रतिकूल माहोल में चुनाओ लड़ा सरकारी मशनरी ने कदम कदम पर अवरोध डाला बैंक खाते सीज करने से लेकर तमाम नेताओं के खिलाब अभियान चलाया फिर भी सुरू से आखिर तक कॉंग्रेस पार्टी का कैमपेंज सकारात्मक था पॉजिटिव था हमने महंगाई बेरोजगारी किसानों और मजदूरों की बधाली और समिदान संस्ताओं के अदुरूपयों जैसे विश्वों को केंडरी मुद्दा बनाकर हम जन्ता के सामने गए थे इन मुद्दों पर बड़ी संख्या में लोग हम से जुड़े हमारा समर्तन किया प्रदान मंत्री ने जिस तरह का कैमपेंज किया वो इत्यास में लंबे समय तक याद रखा जाएगा कॉंग्रेस के घोशना पत्र के बारे में मोदी जी ने जो जूट फैलाया जन्ता ने उसे समझ लिया मैं इस मोके पर कहना चाहूंगा कि स्री राहूल गांदी जी की दोनो यात्राए भारत जोड़ो यात्रा और भारत जोड़ो न्याई यात्रा के दवरान लाखो करडो लोकों को मिलना लोकों की समझाओं को सुनना और आगे चलकर उन समझाओं का हल डूनना हमारे क्यामपेन का आधार बना हमने इसी को पांच नयाई और पच्चीस गारेंटी का नाम दिया और इसी के आधार पर हमने गारेंटी कार्ड बनाया हमारे कारेकरता उसे लेकर घरगर पहुँचे और लोकों को संपर्क करे इसके अलावा जो एक महत्मून बात है वो भाजपा नेतरत की अहंकार की वज़े से हुई उन्होंने धीरे धीरे सारे समिधानिक सोंस्ताओं के उपर गैर कानूनी तरीके से कबजा करने की कोशिश की फिर इनका उपयोग विरोधी दल के खिलाफ करने लगे जो दब गया उसे दबा के अपने तरफ लिया जो नहीं दबे उसकी पाटी को तोड़ दिया नहीं तो फिर जेल में डाल दिया लोकों को ये विश्वास हो गया था कि मोदी जी को एक मोका और मिला तो अगला हमला समिधान पर सीधा होगा और लोकतंतर पर होगा इसलिए लोकों को इसके प्रमाण नए संसत सत्र के साथ ही दिखेंगे खुशी इस बात की है कि भाजुपा इस सेडेंतर में अब सपल नहीं हो पाएगी मैं इस अउसर पर सीपीपी चेरपर्शन स्रीमती सुन्या गांधी जी हमारे लोकप्रियनिता रहूल गांधी जी प्रियांका गांधी जी का विशेश महीं दन्यवाद करना चाहता हूँ और इन्होंने दिन रात बराबरी से पूरे देश में कैमपेंग किया और हमें एक मजबूत स्थिती में पहुचाने के लिए भारी मदद इन्होंने की और मैं ये कहूंगा कि इनके वज़े से हमको बहुत बड़ा प्रोचसान देश में मिला और आज ये इस्तिती जो बनी है उनके वज़े से बनी और हमारे करडो कार्यकरता जो है देश में उन्होंने भी हमारा साथ दिया इसलिए मैं बहुत बहुत उनको धन्यवाद देता हूँ आखिर मैं इंडिया गटबंदन के अपने सभी सातियों और सुपचिंतकों का धन्यवाद करता हूँ सभी एक साथ मिलकर एक स्वर में रहे सभी ने मिलकर परचार किया और एक दूसरे की मदद की हमारे हजारों लाखो कारेकरताओं ने अच्छे तालमेल के साथ काम किया आप सभी का धन्यवाद अभी हमारी लड़ाई अंजाम तक नहीं पहुँची है हम सब को आने वाले दिनों में इसी तरह लोगों के अधिकारों के लिए समीदान की रक्षा के लिए लोगतंत्र के बचाओ के लिए देश की तरक्षी के लिए सीमाओं पर सुरक्षा के लिए लड़ते रहना चाहेंगे हमें सुनिश्चित करना होगा की संसद सुचारू रूप से चले विपक्ष के मुद्दों को प्रात्मिक्ता मिले संसद में उन पर भैस हो आने वाले दिन महत्पूर होंगे हम आप से बात करेंगे जब कभी भी मोका मिले आप सभी को मेरा धन्यवाद और आपका साथ भी हमको रहा और हमने चुनाओं में भी जहांजां हमको जितना हो सकता है वो साथ आपने दिया इसलिए आप सभी को भी मुझे धन्यवाद करता हूं और सभी को नमस्कार दे शुक्रिया खरगे जी मैं राहुल जी से गुजारिश करूँगा वो आपको सम्भोधित करें खरगे जी आपने बड़ी सभी बात बोली जहां तक आप हमारी मदद कर सकते थे उसी लेवल तक मदद की देखिए ये चुनाओ इंडिया गटबंदन और कॉंगरिस पार्टी सिरफ एक राजनेतिक दल के खिलाफ नहीं लड़ी थी ये चुनाओ हम पीजेपी एक राजनेतिक दल हिंदुस्तान के institutions हिंदुस्तान का जो पूरा governance का structure है intelligence agencies CBI, ED ये सब आधी judiciary इन सब के खिलाफ हम लड़े थे क्योंकि इन सब संस्ताओं को इन सब institutions को नरेंद्र मोदी जी ने और अमिट शाजी ने capture करा धंकाया डराया प्रेस की तो मैं बात करता रहता हूँ आपको मतलब काफी बार कहा है कि आपका भी रोल रहना चाहिए और उस रोल को काफी लोगों ने किया काफी लोगों ने खुल के किया काफी लोगों ने छुप के किया और आपके emotions कहां थे हमें मालूम है लडाई समविधान को बचाने की थी Constitution को बचाने की थी और मैं आपको सच बताऊ तो मेरे माइंड में था पहले से जब इन्हों ने हमारा bank account cancel किया जब Chief Ministers को जेल में डाला पार्टियां तोरी मेरे माइंड में था कि हिंदुस्तान की जनता अपने समविधान के लिए एक साथ खड़ी होके लड़ जाएगी और ये सच थाबित हुआ मुझमें भरोसा था और मैं हिंदुस्तान की जनता से इंडिया गडबंदन के पार्टनर्स से कॉंग्रेस पार्टी के हमारे सब नेताओं और बबबर शेर कार्यकरताओं से दिल से धन्यवाद करना चाहता हूँ आपने सब्विधान को बचाने का पहला और सबसे बड़ा कदम ले लिया है कॉंग्रेस पार्टी कॉंग्रेस पार्टी ने इस चुनाओं में कॉंग्रेस पार्टी के सब नेताओं ने दो तीन चीज़ें की सबसे पहले हमने इंडिया गडबंदन के पार्टनर्स की रिस्पेक्ट की उनकी जो विशिस थी उनको हमने साथ लिया और आपने देखा होगा कि जहां भी गडबंदन लड़ा हम एक होके लड़े दूसरी बात कॉंग्रेस पार्टी ने क्लैरिटी से हिंदुस्तान को एक निया विजन दे दिया है प्रो पूर विजन प्रो प्रड़क्शन विजन हिंदुस्तान को इंडिया गडबंदन ने सार्फ दे दिया है यह जो हमारा परफॉर्म हुआ है इंडिया गडबंदन का परफॉर्मन्स हुआ है इसके पीछे कॉंस्टिटूशन जो रेजरवेशन पर बीजेपी ने आकरमन किया गरीबी अधानी जी के आपने स्टॉक्स तो देखे होंगे देखें देखें हैं उस टॉक्स उनके तो बड़ी इंट्रेस्टिंग बात है जनता अधानी जी को मोधी जी से डिरेक्टली को रेलेट कर रही है मोधी जी की हार होती है स्टॉक मार्केट कहता है तो अदानी जी गए, मतलब डिरेक्ट रिलेशनिशिप है, करॉप्शन की रिलेशनिशिप है, और देश ने ने नेरेंद्र मोदी जी को साफ कह दिया है, कि हम आपको नहीं चाहते हैं, and this is the main thing that this election has said, the country has unanimously and clearly stated, we do not want Mr. Narendra Modi and Mr. Amit Shah to be involved in the running of this country, we do not like the way they have run this country, we do not appreciate the way they have attacked the constitution, we do not appreciate the way they have run this country for the last 10 years. So that is a huge message to Mr. Narendra Modi. I'd like to thank everybody who has participated in this election, I am extremely proud of the people of India, I am extremely proud of the people who have resisted this onslaught on the constitution. And, I am a powerful all on thez, and I'm telling you, that you change this is the most poor people in India, the most poor people in Indonesia The highest church people have done it, the mayor, the cristians have done it, the architect have done it, the ministry have done it and the shop have done it. They have saved it. को बचाया है इस Constitution ये Constitution देश की आवाज है बहुत सारे लोग ने इसको नहीं बचाया छुप रहे गए थे मगर हिंदुस्तान के सबसे गरीब लोग सबसे कमजोर लोग खड़े हो गए और उन्होंने इस Constitution का बचाया मैं उनका धनेवाद करना चाहता हूँ उनके उनसे कहना चाहता हूँ कि Congress Party आपके साथ खड़ी है जो हमने आपको वाइदे किये थे हम वो वाइदे आपके लिए पूरे करेंगे जाती जनगरना महालक्षमी ये हमारे वाइदे हैं धन्यवाद शुक्रिया राउल जी अभी तीन चाह सवाल सिर्फ हम लेंगे एक मिनिट एक मिनिट प्लीज एक मिनिट शान्त हो जाईए प्लीज शान्त हो जाईए प्लीज शान्त हो जाईए एक मिनिट शान्त हो जाईए एक निट शान्त हो जाए एक मिनट खरके जी और राहूल जी आपका चार पांच सवाल लेंगे Sanjeev, हाँ जी, एक मिनट, एक एक करके चिलाइएगा मद प्लीज, चिलाइएगा मद, हाँ Sanjeev Raul Ji, although the NDA has emerged as they're getting the majority, but some of its partners have been your partners in the past, including the TDP and the JDU. So have you decided to sit in the opposition, or there are chances of government formation by the India Council? C ξ Multip Anfang, झी चीह पनेकिन और भी पीटान कूछ्यान की विखना प्रूंसी प्रूंसे हैक्टार्न, को बेचिन हैं इन्यों सभाज्डिक आपक된 करिदेने कि यह पन्काने कु condemn साथ एंदोस्तान के गरीब की जीत है, समिधान बचाने की जीत है, तो अगर वहही सुछार बैचते हैं, और सरकार बनांने की पहल नहीं करते हैं, वह इसमिल्ड़ नहीं है, तो केसे इन को आगे उनका हग दिलाने के लिए आगे आपाएंगे? आप मतलब दूसरे तरीके से पूछ हो कल डिसाइड होगा, इंडिया गड़बंधन की मीटिंग है, कल हमारा लाइन्स डिसाइड करेगा, बड़ी फाइन लाइन है, तो जो इंडिया गड़बंधन डिसाइड करेगा, उस पे हम एक्शन लेंगे. सर खरगे साब याप से पूछना चाहते थे कि यहाँ पे बीजेपी में जश्न हो रहा है और उनके साब से एंडिये को मिजॉरिटी मार्क से उपर मिला है तो एंडिये सरकार बना रही है तो यहाँ पर क्या आपको लगता है कि आपने का नेतिक अधार पर प्रधानमंती नरेंद मोदी को नहीं बने रहना चाहिए क्या आपको लगता है कि बीजेपी में भी खेमे बंदी होगी इसको लेके और क्या खुद नरेंद मोदी को यह फैसला लेना चाहिए देखिए, अभी राहूल गांदी जी ने आपके सामने सपस्ट किया, जब तक हम अपने अलाइंस पार्टनर से बात नहीं करेंगे, और जो नए पार्टनर हमको जुड़ने वाले हैं, उनसे भी किस तरीके से हम बात करके अपने को मिजॉर्टी बना सकते हैं, वो देखेंगे सारे स्टैटिजीज अगर यही मैं बोलूँगा, फिर मोदी जी हुशार हो जाएंगे, इसलिए मैं जराम जी, जराम जी, जराम जी, जराम जी, जराम जी, खर्गे साब ने का कि हम जनादेश को स्विकार करते हैं, जनादेश इंडिया गटबंधन के लिए क्या है, विपक सीटों से जीते हैं, बधाई, आप कौन सी सीट रखने वाले हैं, नहीं, सब दोनों सीटों से जीता हूँ और राइबरेली और वाइनाड के जो वोटर्स हैं, उनका दिल से धन्यवाद करना चाहता हूँ, अब डिसाइड करना है कौन सी सीट पे मैं रहूंगा, थोड़ा पूछूंगा और फिर डिसाइड करूंगा, दोनों सीटों में तो नहीं रह सकता हूँ, बट अभी डिसाइड नहीं किया है, अब तक काफी लंबी यात्रा रही, काफी बीच में उतार चड़ावाई, अब 100 का अकड़ा आपने चुआ है, दो हजार नौ में जब इसी तरह का मेंडेट आया था, तो पार्टी के अंदर दो रहे थी, एक हम विपक्ष में रहें, पार्टी मजबूत करें या सरकार के साथ जाए, आप सरकार के साथ जाए, 2009 में, 2009 में हाँ, 2009 में तो क्या बात करें, 2009 में दोबारा जब हमत मिला था, तब एक रहे थी कि आ विपक्ष क रहके आप और पार्टी मजबूत करना चाहते हैं या सरकार बना चाहते हैं आप चाहते क्या हैं नहीं देखिए हम एक कोलिशन के भाग हैं ठीक है कॉंग्रेस पार्टी है बाकी पार्टियां है और उनके साथ अभी हमारा डिस्कॉशन नहीं हुआ है हमने बैया शांत हो इंडिया पार्टनर से कहा था कि चुनाओ के बाद पांच तारी को हमारी मीटिंग होगी और उस मीटिंग में हम यह जो सवाल है इसको डिसाइड करेंगे तो सच मुच में इस सवाल का जवाब आज हमारे पास है नहीं कल होगा अमेठी में आपके लिए कहा गया कि राहूल गांदी ने अपने पीए को चुनाओ लड़ा दिया अब उन्हीं किशोरी लाल शर्मा जी जो है वो चालेस साल से अमेठी में कॉंग्रेस पार्टी के लिए काम कर रहे हैं और उनका अमेठी की जनता के साथ रिष्टा है शायद बीजेएपी के लोगों ये बात समझ नहीं आई थी कि किशोरी लाल शर्मा जी अमेठी से बहुत क्लोसली कनेक्टिड व्यक्ति हैं और इसलिए उनकी जीत निश्चित थी और मैं उनको कंग्रेचुलेट करना चाहता हूं कि अच्छी तरह वो जीते हैं और उनको बारे में ये कहना कि वो पिये हैं स्टनों है ये बिल्कुल गल्त है ये उफिंसिव है ये नहीं कहना चाहिए राहुल जी मैं मोहित हूँ न्यूज नेशन से आपने एक बात बोली जो मैं इसके जवाब देना चाहता हूं देखिए UP UP की जनता से मैं कहना चाहता हूँ आप से ज़ादा political wisdom मतलब आपने कमाल करके दिखा दिया UP के जनता ने कमाल करके दिखा दिया नहीं नहीं बहुत सारे states ने कमाल करके दिखाया मगर UP ने हिंदुस्दान की राजनेती समझ कर Constitution पर खत्रा समझ कर उत्तर प्रदेश ने Constitution की रक्षा की है और मैं सब स्टेट्स का धन्यवाद करना चाहता हूँ मगर उत्तर प्रदेश को मैं स्पेशल कहना चाहता हूँ आपने Congress Party का इंडिया करबंदन का समर्थन किया बहुत बहुत धन्यवाद इसमें यूपी में एक और बाद में बोल देता हूँ इसमें मेरी बेहन प्रियंका गांधी का भी काम है तो यहां पीछे चुपी होई है रहुल जि शुक्रिया साथियो शुक्रिया हो गया रहुल जी रहुल जी लेट्स गो झाल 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 झाल